दोस्तो नमस्कार, विछली करीब एक साल से जब से तीन नए कृशी कानून सप्टेमबर 2020 में पारलिमेंट से पास हुए, तब से लेकर अब तक किसान संगठन सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि इन तीनों कृशी कानूनों को वापस ले लिया जाए, मगर सरकार किसानों की बात किया गया जब देश के एक बड़े हिस्से में लोगदाउन लगा हुआ था, क्रिशी बिल हमारे देश के एक बहुत बड़े वर्ग को प्रभावित करता है, तो ऐसे में सरकार को इस बिल को बिना किसी किसान संगठन से डिसकस कि ये बगैर पास करने की इतनी जल्देबाज क्रिशी क्यों थी इससे समझना मुश्किल है, क्रिशी बिल के मेरिट्स और डी मेरिट्स पर मैंने अपने एक वीडियो में डेटेल जानकारी ओरड़ी दे दी है, आप उसे आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, मगर फिलहार आप जुरे रहें मेरे साथ इस वीडियो म किसान आंदोलन में बात अब कहीं आगे बढ़ चुकी है, इन तीनों क्रिशी कानूनों के विरोध में देश भर के किसान 26 तवंबर 2020 से दिल्ली की सिमाओं पर बैचे वे हैं और उनकी सरकार से कई दौर की बातचीत भी हो चुकी है, मगर वो सभी बेनतीजा रही है गवर्मेंट इन तीनों क्रिशी कानूनों में संशोधन करने के लिए तयार है और तो और गवर्मेंट इन तीनों कानूनों को डेर साल तक के लिए होल्ड करने के लिए भी तयार है मगर किसानों की मांगे ये हैं कि ये तीनों ही कानून उनके खिलाफ है और इन्हें रद करने से कम उन्हें कुछ भी स्वीकार नहीं है गवर्मेंट जब इन तीनों कानूनों में संचोधन करने के लिए तयार है इन कानूनों को डेर साथ तक के लिए होल्ड करने के लिए तयार है तो उसे इन फार्म लॉस को रिपील करने में क्या दिक्कत आ रही है हो सकता है गवर्मेंट ये सोचती हो कि ऐसा करने से उसके मजबूत सरकार की छवी को ठक्का लगेगा यह हो सकता है उसका ये मानना हो कि अन्य संगठन भी अपनी अपनी मांगों को लेकर धर्ने प्याज आजाएंगी दिल्ली की सिमाओं पर धर्ना दे रहे किसानों का धर्ना बंद कराने के लिए सरकार में कई तरह के प्रयास किये यहां तक की धर्ना स्थल पर कटीले तार और कीले भी लगवाई मगर इन सब से किसानों के होसलों में कमी नहीं आई बलकि उनके इरादे और भी जादा मजबूत हुए देश ने शायद ऐसा पहली बार देखा होगा कि कैसे एक चुनीवी सरकार अपने नागरिकों के शांती पून प्रदर्शन को दबाने के लिए किस स्तर तक जा सकती है करीब 10 महिनों से दिल्ली की सेमाओं पर आंदोलन कर रहे किसानों ने शीत लहरी, भीशन गर्मी और बरस्ते मेगों को खुशी-खुशी जेला मगर मेरा मानना है कि सरकार को किसानों के सब्र को उसकी कमजोरी नहीं समझना चाहिए सरकार का कहना है कि इन तीनों कानूनों से किसान की आय में वृद्धी होगी मगर अगर हम पिछले 45 सालों का रिकॉर्ड देखें तो पाएंगे कि इतने सालों में हमारे देश के किसानों के साथ नयाय नहीं हुआ है मैं आपको एक एक एक्जांपल के साथ समझाती हूँ 1970 में गेहूं का MSP यानि की मिनिमम सपोर्ट प्राइस 76 रुपे प्रती क्विंटल था जो 2015 में 1450 रुपे प्रती क्विंटल हो गया यानि की 45 सालों में 19 गुना वृद्धी वही इन 45 सालों में सरकारी करवचारियों की सालरी में 120 से 1.500 गुना वृद्धी हूई है यकीन मानिये अगर सरकारी करवचारियों की आई में वृद्धी भी 19 गुना ही हो तो वो कपका नौकरी छोड़ चुके होते अगर हम महंगाई को पैमाना मानते हैं तो उस हिसाब से आज गेहूं का MSP छे अतर सौ रुपे प्रति क्विंटल होना चाहिए था। इससे हम क्या समझें, क्या महगाई केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए बढ़ी है, किसानों के लिए नहीं। मुझे सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाली सालरी, TA, DA से कोई दिक्कत नहीं है, मगर हमारी किसान भी इसी देश के नागरिक हैं, उनके भी अपने परिवार हैं, उने भी अपने बच्चों को पढ़ाना हैं, उनके घर के लोग भी बिमार होते हैं, आप ही बताइए वो अपन जीवन यापन कैसे करेंगे, इन सब के बावजूत, किसानों ने हमारी देश को food security में आत्म निर्भर बनाया हैं, और आज हमारी पास food grains का प्रचुर्ट स्टॉक है, किसान सरकार से ही उमीद छोड़ चुके हैं कि वो उनके लिए कुछ करेगी, मगर इन तीनों प्रिशी का कानूनों से किसानों को भय है कि उनकी जमीन भी उनके हातों से ना निकल जाए, हो सकता है किसान का यह भय निराधार हो, मगर अगर इन दस महिनों में भी सरकार किसानों को यह समझाने में विफल रही है, तो उसको चाहिए कि वो इन तीनों कृशी कानूनों को वापस ले ल व्रिक्ष जो ठूट होते हैं वो ही अकड़के खड़े होते हैं यह सरकार भी बहुत मजबूती से चुलकर आई है और किसानों की मांगो को मान लेना इसके संवेदन शील होने का परीचे देता है ना कि कमजोर होने का अगर अब भी केंडर सरकार किसानों की मांगो को नहीं मा जहां सभाद चुलाव में सब्ता परिवर्तन हो जाए धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक आशा करती हो वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक दीजिए अगर आप मेरी चानल पर नए है तो मेरी चानल को जल्दी से करिए और बेल आइकन हिट करिए जिसके आप तक मेरे नोटिफिकेशन पहुंच पाएं आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्षन में लिखकर जरूर बताएगा फ्रेंस आप मुझे प्टर पे भी जरूर फॉलो करिए मुलकात होगी बहुत जल्दी नेक् हुआ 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 ह